घाटे का बजट क्या होता है इसको समझते हैं। जिस बजट में व्यय अधिक यानी कि खर्च अधिक तथा आय जो होता है वह कम होता है तो उसको हम घाटे का बजट कहते हैं। मैं फिर से बोल दूं, घाटे का बजट वह बजट होता है जिसमें खर्चा ज़्यादा हो और कमाई क्या हो, कम हो, तो उसको हम घाटे का बजट कहते हैं। यह भारत में बहुत समय से अपनाया जा रहा है। जैसे कि भारत में सबसे पहले मोहम्मद बिन तुगलक थे, 1332 में घाटे का बजट की पेश किया था। और वर्तमान में कम विकसित देश जो होते हैं यानी कि कम विकसित देश, या हम उसको इज्जत देने के लिए विकासित देश, विकासशील देश भी कह देते हैं। तो मैंने क्या बताया, वर्तमान में कम विकसित देश या फिर विकासशील देश घाटे के बजट का प्रयोग करते हैं। भैया घाटे का बजट का प्रयोग काहे करते हैं? क्योंकि घाटे का बजट इसलिए प्रयोग करते हैं क्योंकि इसमें घाटे का बजट, इसमें व्यय आय की तुलना में अधिक होता है और यह अंतर क्या होता है, घाटे के बजट में बढ़ता ही रहता है। मैं फिर से बोल दूं, व्यय अधिक और जो आय होती है वह कम होती है, वह क्या होती है, आने वाले समय में बढ़ती जाती है। क्योंकि आपको पता है कि जब किसी को फिजूल खर्च करने की अगर आदत हो तो उसका क्या होता है, उसको आदत वह बढ़ती जाती है। क्योंकि हमेशा मैंने आपको पता है और कई बार बताता हूँ कि ईश्वर नहीं मतलब गांधी जी कहा करते थे कि इस पृथ्वी पर या कहीं इस धरती पर हर व्यक्ति के लिए पर्याप्त संसाधन है, हर व्यक्ति का पेट भर सकता है उस संसाधन से, उस साधन से। लेकिन कहा जाता है कि व्यक्ति का पेट भरने के लिए साधन पर्याप्त हैं, लेकिन इस हर व्यक्ति के जो पेट के अंदर जो गड्ढा होता है ना, उसको भरने के लिए साधन नहीं है। उसके लिए तो किसी एक व्यक्ति के पेट में भी पूरी पृथ्वी समा सकती है। समझ रहे हैं बात को इस तरह से। तो मैंने क्या बताया कि वर्तमान में कम विकसित देश यानी विकासशील देश घाटे के बजट का प्रयोग करते हैं। इसमें व्यय आय की तुलना में यानी कि खर्च जो होते हैं वह कमाई से क्या होते हैं, खर्च जो होते हैं कमाई से क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं, और यह अंतर क्या होता है, लगातार बढ़ता जाता है। वैसे बात करें घाटे के बजट के बारे में तो भारत जैसा जो विकासशील देश है, जो कि एक विकास की राह पर क्या है, बहुत तेजी से दौड़ रहा है, तो, तो विकासशील देश होने के नाते घाटे, घाटे का बजट भारत देश जैसे विकासशील देश के लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अर्थव्यवस्था में मुद्रा का अतिरिक्त यानी कि ज़्यादा प्रभाव उपलब्ध हो जाता है, जिससे क्या होता है, अर्थव्यवस्था की गति, अर्थव्यवस्था को गति प्रदान हो जाती है, अर्थव्यवस्था को गति मिल जाती है। क्योंकि भाई साहब आप यही सोचते रहेंगे कि खर्च करें न करें, कोई काम है तो पैसे की वजह से रोक दिया जाए। तो मान लीजिए मैं मान लीजिए कोई फैक्ट्री डालना चाहता हूँ और मेरे पास रुपया नहीं है, थोड़ा सा कम पड़ रहा है, तो मैं क्या है कि रुपया कम की वजह से क्या है, मैं इस फैक्ट्री को नहीं डालना चाहता। तो मैं क्या है कि अगर मुझे थोड़ा सा उधारी इधर उधर से मिल जाए तो मैंने क्या कर लिया, मान लीजिए मुझे सौ रुपये उधार मिल गए, सौ रुपये जो कम पड़ रहे थे उधार मिल गए, हमने क्या कर लिया, फैक्ट्री डाल ली। हमने उस फैक्ट्री डालने के बाद कमाई करने के बाद सौ रुपये उसके वापस कर दिए। अगर हम ये सोचते कि भाई साहब घाटा हो जाएगा यार, पैसे तो है नहीं, सौ रुपये हमको उधर से उधार लेना पड़ेगा, तो क्या होगा, हमारी जो अर्थव्यवस्था की जो एक उद्योग जो था लग सकता था वो नहीं लग पाएगा। तो इसका मतलब क्या है, अर्थव्यवस्था की जो स्पीड है वो थोड़ी सी धीमी हो जाएगी। तो क्या होता है, कभी-कभी जो घाटे का बजट होता है वह बहुत ही कारगर साबित हो जाता है। किसके लिए? विकासशील देश के लिए, यानी कि जो विकास की राह पर बहुत तेजी से दौड़ रहा हो उसके लिए, ठीक है। तो पहले जब सरकार को घाटा हुआ करता था तो सरकार क्या करती थी, नोट छापकर उसकी पूर्ति कर लेती थी। यानी कि मान लीजिए ये भारत सरकार है और उसको क्या था कि उसको सौ रुपये की ज़रूरत पड़ती है, सौ रुपये की ज़रूरत मान लीजिए, हम मान लीजिए सौ रुपये यहाँ पर रखे हुए हैं, सौ रुपये को उसको ज़रूरत पड़ती है, तो क्या करती थी सरकार, उसको सौ रुपये किसी से मांगती नहीं थी, बल्कि क्या करती थी, आरबीआई को फ़ोन करती थी कि आरबीआई वाले भैया ऐसा करना, सौ सौ के दो नोट छाप तो देना। तो उनने क्या कर दिया, आरबीआई से कहा और नोट की छपाई एकदम कर दी और क्या कर दिया, उसकी घाटे की बजट को क्या कर दिया, पूर्ति कर दिया। अब ये बहुत खतरनाक बात हो जाती है क्योंकि भाई साहब आपने कमाई तो कुछ की नहीं और एकदम रुपया, आप एक बात बताना, पड़ोस में मान लीजिए अंकल को रुपया चाहिए पाँच सौ, वो कोई काम न करें और उन्हें एकदम घर में ही छापे नोट और बाहर निकल आए, तो उन्होंने कोई पूंजी का तो उत्पादन किया नहीं, तो ये बहुत खतरनाक बात हो जाती है। अब कोई किसान है, उसको पैसे की ज़रूरत है, तो वो किसान खेती ना करे और आप माने उसको क्या करते हैं, वो एकदम जाए और नोट की छपाई कर ले, तो कितनी खतरनाक बात हो जाएगी भाई साहब। जो अनाज पैदा करना था उसको वो भी नहीं करेगा तो अनाज फिर कौन, कौन पैदा करेगा, तो ये बहुत खतरनाक बात हुआ करती थी। तो मैंने क्या बताया, पहले जब सरकार को घाटा होता था तो सरकार क्या करती थी, नोट छाप कर उसकी पूर्ति कर लेती थी। लेकिन हुआ क्या कि उन्नीस सौ सत्तानवे में इस तरह की जो नीति थी उसको बदल दिया जाता है। अब घाटे को पूरा करने के लिए आरबीआई से कर्ज लो और उस घाटे को पूरा करो। अब क्या होता है कि नोट नहीं छापेंगे, बल्कि क्या करो, आरबीआई से कर्ज लो और कर्ज के रूप में लिख दो कि भाई साहब दो सौ रुपये हम आरबीआई वाले भैया से, जो सरकार है बीजेपी की, वो सरकार रुपया ले रही है और इसका आने वाले समय में इस रुपए का वह भुगतान ब्याज के सहित कर देगी। समझना बात को। तो कर्ज लेगी, लेकिन पहले क्या था, ये कर्ज नहीं लेती थी, बल्कि क्या कह देती थी कि तुम सरकार के ही आदमी हो ना और तुरंत रुपया छाप के दो, नहीं तो अभी लप्पड़ मार के तुम्हें उधर किनारे कर देंगे और बंद करवा देंगे आरबीआई वगैरह, घर पे खुलवा लेंगे ये छपाई मशीन। समझना बात को, ठीक है, समझ में आ गया। तो यह नीति जो थी उन्नीस सौ सत्तानवे में बदल दी। अब घाटे को पूरा करने के लिए आरबीआई से कर्ज लेना लेना होता था और उस घाटे को पूरा करना होता था। और इस घाटे को पूरा करने के लिए भी आरबीआई की भी कुछ सीमा हुआ करती थी। ये नहीं कि मन मर्जी खर्च करो और आरबीआई एकदम कर्ज देती रहेगी देती रहेगी देती रहेगी, इस तरह का नहीं। और जब आरबीआई का भी बस नहीं चलता चलता था तो सरकार क्या करती थी, घरेलू सीमा से क्या करती थी, कर्ज लेती थी। और घरेलू सीमा वाले भी कर्ज की पूर्ति नहीं कर पाते थे तो क्या करती थी, विदेशी सीमा से या फिर विदेशी बैंक से वह क्या करती थी, सरकार कर्ज ले लेती थी। और अब घाटे की पूर्ति करने के लिए सरकार को कुछ भी कदम उठाने पड़ते थे, जैसे कि सब्सिडी कम कर दी जाती थी। इससे क्या होता था, बजट घाटा कम किया जाता था, क्योंकि भाई साहब लग रहा है कि घाटा कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, तो जो सरकार सब्सिडी देती है उसको क्या कर देती थी, सब्सिडी को कम कर देती थी, क्योंकि भैया सब्सिडी तो हम अपनी जेब से ही दे रहे हैं ना, उससे कोई पैसा तो आ नहीं रहा है, सब्सिडी को थोड़ा कम कर देगी और जो घाटे का जो बजट है उसको भी थोड़ा सा कम कर पाएगी कौन, सरकार।